लोगेस मैं खुशिरो आपका स्पागित करती हूँ अकपार बाने गौसे में घरवालों ने किया मना पर तेजस्वी प्रकाश ने फिर भी किया है ये काम क्या काम के लिए घरवाले तेजस्वी को मना कर रहे थे पर तेजस्वी ने उनकी एक भी ना सुनी चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ तेजस्वी प्रकाश से जुड़ी हुई इलीटेस अबडीट है मेरे साल लास तक जुड़े रहे है चानल को जरू सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए तेजस्वी प्रकाश घर की अंदर काफे जादा सुलजी हुई दिखाई दे रही है जब उनका एंटेटेन करने का मन करता है तब वो आपको एंटेटेन करती है जब वो एक्चुली में उनके उपर अलिगेशन लगते तब उनका मूँ तोड़ जवाब देती है जब वो सुलजी हुई तरीके से बात करती है तब ही भी आप लोगों को काफे ज़दा अच्छी लगती है अभी तक तो तेजस्वी प्रकाश का जो रूप सामने आया है वो काफे ज़दा नाचुरल और रियल दिखाई दे रहा है और उसी दुरान ही तेजस्वी प्रकाश जो है वो घर के काफे सारे काम खुद ही कर रही है उनको जो है बिजी रहना काफे ज़दा पसंद है तेजस्वी प्रकाश ने आज सुबा ब्रेकफास बनाया जो कि घरवालों को पसंद नहीं आया पर उसका भी उन्होंने मूत और जवाब घरवालों को दिया जिसकी जानकारी हमने अपनी वीडियो के जरिये आप तक पचाही दिये जिसको आप लोगों ने काफिज़ा प्यार जहां पर जयाय ने बोला कि रुख जह मैं उसको बोलता हूँ वो ये सब चीज़े साफ कर देगी किसी से वो लोग बात करने वाले थे और उनसे साफ सफ़ाय करवाने वाले थे जहां पर तेजश्वी जो है उनकी एक भी नहीं सुनती उसको साफ करती रहती और ये बात बोलती है जब तक तुम उनको जाके बोलोगे और जब तक कोई मानेगा इस चीज़ को साफ करने के लिए तब तक तो साफ हो जाएगा ये जो टोन है तेजस्वी की बहुत ही सब प्यारी थी और बहुत ही हंबल होके उन्होंने ये बात बोली जिसके बाद सब लोग बोलने लग गए कि भाई ये तो एक नहीं सुनती है कर देती है सब काम पर यहाँ पर एक बात है जब दंड देने की बारी आएगी और बिग बॉस ये चीज़ पूछेंगे घर वालों को कि आपसी सहमती से ये चीज़ बताओगे घर का जो सबसे कामचोर सदस्य कौन है पर तेजस्वी प्रकाश का नाम यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि को लेकि हमें कमेंड बॉक्स में जरूर बताइए इसी के साथ मैं लेती हूं जाज़त नमश्कार